हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भारत के संविधान में आज हम राज्य मंत्रिमंडल, राज्य सरकार और उससे संबंधित जितने भी प्राधिकरण हैं उन पे चर्चा करेंगे। साथियों, भारत का संविधान एक संघात्मक ढांचा की व्यवस्था करता है। तो जिस तरह मैंने केंद्र सरकार से संबंधित प्राधिकरण को बताया है, उसी तरह से राज्य में भी होता है और इसीलिए हम दोनों को कंपैरेटिवली समझाएंगे आपको। जैसे केंद्र की व्यवस्था आपने पढ़ी है, तो बस केवल कुछ अंतर ये होगा, वो होगा अनुच्छेद का। अनुच्छेद का अंतर होगा और कुछ शक्तियों में अंतर होगा। बाकी कोई भी अंतर जो केंद्र सरकार करती है उसी का ढांचा राज्यों में होगा। राज्यों में होगा, क्योंकि केंद्र में पीएम होता है तो राज्य में सीएम होता है, राष्ट्रपति होता है तो राज्यपाल होता है। अगर यहाँ पे महान्यायवादी होता है तो राज्य में महाधिवक्ता होता है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट है तो यहाँ पे हाई कोर्ट है। यहाँ पे संसद है तो यहाँ पे विधानमंडल है। साथियों, कुल मिलाकर के कोई भी आपने इनको पढ़ा है तो आप समझ लीजिएगा कि वही कार्य जो कार्य राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, महान्यायवादी, सुप्रीम कोर्ट, संसद करती है, वही काम स्टेट में भी होता है। बस इनकी कुछ शक्तियां सीमित होती हैं। राज्य के जो प्राधिकरण हैं या अधिकारी हैं, इनके कुछ शक्तियां केंद्र की अपेक्षा कम होती हैं और जब दोनों में कोई बात होती है तो ये सर्वोपरि होता है।
और यही वजह है कि इनको मैं आपसे कुछ अंतर के साथ समझाऊंगा, तो आप ये समझ लीजिएगा कि जिसने भी हमारी ये क्लास राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, महान्यायवादी, सुप्रीम कोर्ट, संसद, इनको अच्छे से पढ़ा होगा, वो इन्हें समझने में आसानी होगी। और इसलिए जिन दोस्तों ने अभी तक ये क्लास हमारे नहीं देखे हैं वो प्लेलिस्ट में जा कर के इनको देख लें। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद, सुप्रीम कोर्ट, महान्यायवादी, इनको देखने के बाद आप मुख्यमंत्री, गवर्नर, महाधिवक्ता, हाई कोर्ट, विधानमंडल आसानी से समझ पाएंगे। इसलिए हम शुरू करते हैं, एक एक लोगों का विवरण मैं आपको बताता जाऊंगा और अंतर बताता जाऊंगा। तो सबसे पहले उठाते हैं राज्यपाल महोदय को। राज्यपाल अनुच्छेद तिरपन कहता है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन कहता है कि राज्यों के राज्यपाल होंगे, यानी कि प्रत्येक राज्य, ऐसे जब ऐसी शब्दावलियां हैं तो इसका मतलब ये होता है कि प्रत्येक राज्य का अलग-अलग राज्यपाल होगा। लेकिन सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 में कहा गया कि संसद नियम बना के एक राज्य को, एक राज्यपाल को एक से अधिक राज्यों के लिए नियुक्त कर सकती है, नियुक्त कर सकती है। अब यदि नियुक्त कर सकती है तो क्या वेतन भत्ते क्या होंगे? तो इनके वेतन भत्ते फिर राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किए जाएंगे, के द्वारा आनुपातिक रूप में निर्धारित होंगे।
तो यानी कि एक सौ तिरपन में कहा गया है कि राज्यपाल होंगे। सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के तहत कहा गया एक से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल बनाए जा सकते हैं, मतलब एक ही राज्यपाल दो राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। एक सौ चौवन में इनकी शक्ति की बात कही गई है। एक सौ चौवन में कार्यपालक शक्ति, इसका मतलब होता है कि जैसे राष्ट्रपति अपना जो कार्य करता है वो किसके सहयोग से करता है? मंत्रिपरिषद के। तो राज्यपाल भी ऐसे ही करेगा, मंत्रिपरिषद के सहयोग से करेगा। राज्यपाल की नियुक्ति 155 में बताई गई है, तो नियुक्ति कौन करेगा? ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 155 अनुच्छेद महत्वपूर्ण हो जाता है। 155 इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि जिस तरह से राष्ट्रपति सेंटर के लिए यानी पूरे अखंड भारत का प्रतिनिधित्व करता है, उसी तरह से राज्यपाल राज्य का प्रतिनिधित्व करता है, तो उसकी नियुक्ति क्यों होती है, उसका चुनाव क्यों नहीं होता है? नियुक्ति में और चुनाव में अंतर होता है। तो राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है, राज्यपाल का चुनाव क्यों नहीं किया जाता है? तो राज्यपाल को 155 अनुच्छेद के तहत नियुक्त किया जाता है। मतलब 155 में बताया गया है कि नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। और ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत बने रहेंगे। यानी कि मान लीजिए अगर राष्ट्रपति चाहे तो इन्हें हटा दे राज्यपाल महोदय को, तो हाँ हटा देगा। इनके चाहने मात्र से हो जाएगा तो चाहने मात्र से हो जाएगा, क्योंकि राज्यपाल प्रतिनिधि होता है किसका? केंद्र का। अब अखंड भारत, यहां पे सेंटर है, प्रेसिडेंट, ये राज्य हैं, यहाँ पे हर राज्य में गवर्नर हैं, और ये जो गवर्नर हैं इनको अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट, और ये राज्यों के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करते हैं केंद्र के, और साथ ही साथ राज्यों के मुखिया के रूप में भी कार्य करते हैं। यानी कि ज़रूरत पड़ने पर ये राज्य के सर्वे सर्वा भी हो सकते हैं, लेकिन behalf of president of India. तो इनका फिर चुनाव क्यों नहीं हुआ? जब इतना ताकतवर पद है तो जिस तरह से ना डायरेक्ट चुनाव होता तो इनडायरेक्ट चुनाव होता। जिस तरह की स्थिति राष्ट्रपति के लिए होती है उस तरह की स्थिति राज्यपाल के लिए क्यों नहीं? क्योंकि क्योंकि अखंड भारत, एक भारत, सर्वश्रेष्ठ भारत, ये जब कल्पनाएं की जाती हैं तो माना जाता है कि यदि किसी के घर में दस मालिक हो गए तो घर नहीं चलेगा। किसी के घर में सबका बातों का सम्मान हो, सबको साथ ले चलने की व्यवस्था हो, सबसे निर्णय मांगने की, सलाह लेने की प्रवृत्ति हो, लेकिन जजमेंट एक का हो तो व्यवस्था बनता है। राष्ट्रपति से तुलना राज्यपाल की नहीं की जा सकती। सर्वे सर्वा प्रथम नागरिक राष्ट्रपति होता है। राज्य का प्रथम नागरिक राज्यपाल जरूर होता है, लेकिन राज्यपाल केंद्र की आंखें होती हैं। क्षेत्रता की भावना ना बढ़े। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि मान लीजिए राज्य में मुख्यमंत्री है और एक तरफ राज्यपाल है, ये भी जनता के द्वारा चुन के आए हैं और ये भी जनता के द्वारा जाएं। अब ये भी गए हैं, ये भी गए हैं। हो सकता है कि ये मान लीजिए यक्स पार्टी के हों और ये वाई पार्टी के हों, अब राजनैतिक हित साधने के लिए दोनों में विवाद होता रहेगा। और जब ये दोनों में विवाद ही होता रहेगा तो विकास कब होगा? तो विकास नहीं होगा। दोनों में ताकतवर साबित करने की प्रवृत्ति आ जाएगी। ये कहेंगे अहम ब्रह्मास्मि, तो कहेंगे अहम ब्रह्मास्मि। अब दोनों लोगों का झगड़ा होगा तो अच्छी बात नहीं होगी। इसलिए इनको पावर तो दिया गया, लेकिन इनको नियुक्त करने की प्रवृत्ति की गई राष्ट्रपति के द्वारा। अब ये यहाँ के मुखिया तो हैं, लेकिन कार्य करेंगे इनके मंत्रिपरिषद के सलाह से। अब जो कि ये राजनैतिक व्यक्ति नहीं होता है, जो कि उस राज्य का नहीं होता है, जब उस ये नागरिक किसी सब संप्रदाय, किसी पार्टी, उस राज्य, इन सभी चीज़ों से दूर रहेगा तो न्यूट्रल होकर यानी तटस्थ होकर कार्य करेगा। मुख्यमंत्री गलत कार्य न करने पाए, मंत्रिपरिषद गलत कार्य न करने पाए, ऐसी स्थिति के लिए राज्यपाल के पास अनुच्छेद 200 और अनुच्छेद 201 मौजूद होता है। वो कैसे? अब मान लीजिए कि मुख्यमंत्री महोदय ने कोई कार्य या कोई विधेयक बनाया, पास किया, अब उसे भेजा राज्यपाल के लिए। विधेयक कहाँ भेजा? राज्यपाल के पास। अब राज्यपाल ने सोचा कि भाई नियम जो बनाए हैं वो नियम तो अच्छा है, तो अनुच्छेद 200 के तहत वो तीन काम करेंगे, एक, दो, तीन और एक और है चार। राष्ट्रपति तो तीन काम करता है। अनुच्छेद 111 के तहत राष्ट्रपति, देखिए राज्यपाल, राष्ट्रपति, जब राष्ट्रपति महोदय के पास में कोई विधेयक आता है तो अनुच्छेद 111 के तहत वह तीन कार्य करता है। अनुमति दे देता है, अनुमति नहीं देता है, पुनर्विचार हेतु लौटा सकता है।
विचार हेतु वापस कर देता है। लेकिन राज्यपाल क्या करेगा, उसके पास चार शक्तियां हैं। एक तो अनुमति दे दे, दूसरा अनुमति ना दे, तीसरा पुनर्विचार के लिए भेज दे, और चौथा राष्ट्रपति के लिए रिजर्व कर दे। राष्ट्रपति के लिए, राष्ट्रपति के विचार हेतु भेज दे। अब राष्ट्रपति के विचार के लिए भेजेगा, ये तो इसमें निर्णय लेगा 200 में, लेकिन भेजेगा 201 के तहत। अब राष्ट्रपति इसमें निर्णय लेगा, देगा अनुमति, नहीं देगा, पुनर्विचार के लिए वापस करेगा। अब यदि पुनर्-, पुनर्विचार के लिए, अब यहां पे और यहां पे अंतर समझिएगा कि जब यहां पे संसद संशोधन सहित या संशोधन रहित इसी विधेयक को फिर राष्ट्रपति के पास भेजेगा, फिर से भेजेगा, तो राष्ट्रपति उस पर अनुमति देने के लिए बाध्य होगा, अनुमति देगा ही देगा, देगा ही देगा, ठीक। लेकिन यहाँ की स्थिति में मान लीजिए विधानसभा या विधानमंडल, इन्होंने संशोधन सहित या रहित फिर से भेजा राष्ट्रपति के पास, तो फिर राष्ट्रपति अनुमति दे सकता है या नहीं भी दे सकता है। यानी राष्ट्रपति चाहे तो दे, चाहे तो न दे। तो ये बेसिक अंतर राष्ट्रपति के अनुच्छेद 111 के तहत संसद से संबंधित शक्ति में और राज्यपाल के तहत 200 के तहत शक्ति में और 201 के तहत शक्ति में ये बेसिक अंतर है। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। सामान्यतः पाँच साल तक, पाँच वर्ष, पाँच वर्ष तक वो अपने, अ, पद पे रहेगा। इसके पहले वो क्या कर सकता है? त्यागपत्र दे दे, या हटा दिया जाए, जो भी हो। अब मान लीजिए कि कोई राज्यपाल त्यागपत्र दे दिया तो वो त्यागपत्र किसको देगा? वो देगा राष्ट्रपति को। अब राष्ट्रपति को त्यागपत्र तो देगा, लेकिन जब नियुक्त किया गया था तो नियुक्त के, नियुक्ति के साथ में वो शपथ किससे लिया? तो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से या कोई अन्य न्यायाधीश से के समक्ष शपथ लेते हैं। और त्यागपत्र किसको देंगे? राष्ट्रपति को देंगे। राष्ट्रपति की अर्हताएं क्या होनी चाहिए, मतलब योग्यता क्या होनी चाहिए? तो ये पहले चीज तो ये भारत के नागरिक हों, वही योग्यता जो राष्ट्रपति के लिए है, 35 वर्ष पूरे हों और विधानसभा में चुने जाने की स्थिति में हों, इतनी योग्यता इनकी होनी चाहिए और ये रा-, राज्यपाल बन सकते हैं। राष्ट्रपति के लिए लोकसभा होता है। अब आते हैं मुख्यमंत्री महोदय पर। जिस तरह से अनुच्छेद 74 और अनुच्छेद 75 केंद्रीय मंत्रिपरिषद से संबंधित है, उसी तरह से एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ ये संबंधित है राज्य मंत्रिपरिषद से। तो जो जो काम 74 और 75 में मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति से संबंधित मिलकर करता है, इसके मंत्रिपरिषद और राष्ट्रपति इसके मध्य का काम पीएम करते हैं, उसी तरह से राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच में काम सीएम करते हैं। मुख्यमंत्री का जो दायित्व, जैसे अनुच्छेद 78 के तहत प्रधानमंत्री का कर्तव्य है कि जब राष्ट्रपति, जब राष्ट्रपति कोई सूचना मांगे तो पीएम की जिम्मेदारी है कि राष्ट्रपति को वह सूचना दे। इसी तरह से एक सौ सड़सठ के तहत सीएम की भी जिम्मेदारी होता है, उनका भी दायित्व तो होता है या कर्तव्य होता है कि जब जब राज्यपाल कोई सूचना मांगे तो सीएम राज्यपाल को सूचना दे। जिस तरह से अनुच्छेद सतहत्तर के तहत, जिस तरह अनुच्छेद सतहत्तर के तहत केंद्र के सारे कार्य राष्ट्रपति के नाम से होते हैं, के नाम से किए जाते हैं कार्यपालिका के कार्य, उसी तरह से अनुच्छेद एक सौ छाछठ के तहत राज्यों के कार्य राज्यपाल के नाम किए जाते हैं, के नाम से किए जाते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है, जिस तरह से केंद्र के किसी भी कार्य में किसी मंत्री का हस्ताक्षर होना आवश्यक नहीं है, उसी तरह से राज्यों में किसी मंत्री का कोई उत्तरदायित्व नहीं होता, उनका भी हस्ताक्षर नहीं होता। मतलब कि केंद्र का एकदम टू कॉपी है सिवाय अनुच्छेद के। अनुच्छेद आपको ध्यान रखने हैं, कार्य वही है जो केंद्र में होता है वही राज्य में होता है। एक सौ सतहत्तर के तहत सम्मान की बात है कि सदनों का सम्मान करते हुए मंत्रियों के अधिकार, यानी मंत्रियों के अधिकार के बारे में बताया गया है कि उनके अधिकार क्या-क्या होते हैं। आपने संसद पढ़ा है तो संसद में जिस तरह से केंद्रीय कैबिनेट, राज्य, उपराज्य, इनके मंत्रियों के कार्य बताए गए हैं, उसी तरह से स्टेट में भी कार्य किया जाता है। अब आते हैं विधानमंडल पे। विधानमंडल ये महत्वपूर्ण है कि विधानमंडल जो है किस तरह से बनता है। तो आप ध्यान रखिएगा कि एक जैसे संसद में राष्ट्रपति, लोकसभा, यानी कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा होता है, उसी तरह विधानमंडल में राज्यपाल और विधानसभा होता है, लेकिन कई राज्यों में विधान परिषद भी होता है। साथियों ध्यान रहे, ये वैकल्पिक है, ये सारे राज्यों में नहीं है। जो राज्य चाहता है वो एक संकल्प पारित करके केंद्र को देता है कि हमें विधान परिषद बनाना है, अनुमति चाहिए। तो यहाँ पे फिर राज्य क्या होता है, संसद विधान परिषद बनाने का प्रस्ताव पारित करती है और फिर जाकर के राज्य में विधान परिषद पारित होते हैं। इसके लिए एक अनुच्छेद है जो बहुत पूछा जाता है, आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। 169, एक सौ उनहत्तर अनुच्छेद में विधान परिषद के गठन और उसके उत्सादन, यानी इसको उत्सर्जन भी कह सकते हैं आप, यानी गठन और उत्सादन का जो प्रावधान है अनुच्छेद 169 के तहत पूरा व्यवस्था दिया गया है, जिसमें राज्य चाहे तो, राज्य चाहे तो, राज्य चाहे तो विधान परिषद का गठन करे या ना करे। उत्सादन को ही उन्मूलन भी बोला जाता है। यानी कि अब राज्य चाहे तो कितने राज्यों ने अभी तक चाहा, तो ये अलग महत्वपूर्ण प्रश्न हो गया। तो अभी तक छह राज्य हैं जहां पे विधान परिषद है। वो छह राज्य कौन-कौन से हैं, मैं ऐसा बताऊंगा कि आपको याद करना आसान हो। तो यूपी और बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। अब देखिए, जहाँ जहाँ जाते हैं साथ ही निभाते हैं, यूपी बिहार भैया साथ ही खाते हैं। मतलब यूपी और बिहार ये हैं लंगोटिया यार, तो दो हो गए विधान परिषद यहाँ। महाराष्ट्र हम चलते हैं तो कर्नाटक भी घूमते हैं, ये दोनों हो गए पड़ोसी, यानी दो विधान परिषद यहाँ। आंध्र प्रदेश से निकले हैं, भाव बहुत खाते हैं, ये हो गए तेलंगाना, ये हो गए आंध्र प्रदेश, तो दो हो गए यहाँ। तो ये दो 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 टोटल हो गए छः। ये छः विधान परिषद आपके हिंदुस्तान में हैं और दोनों दो दो पड़ोसी पड़ोसी हैं। यहाँ पे हो गए महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, यूपी बिहार का तो कोई बात ही नहीं है। तो ये छः हैं, ये याद रखना। तो हर जगह विधान परिषद नहीं है, इसलिए जहाँ विधान परिषद नहीं है तहाँ विधानमंडल राज्यपाल और विधानसभा से बनता है, और जहाँ विधान परिषद है वहाँ इन तीनों से मिल करके बनता है। तो यहाँ पे मैंने राज्यपाल आपको बताया और विधानसभा का कार्य और विधान परिषद के कार्य अभी आपको बता रहे हैं। राज्यों के विधानसभाओं का गठन होगा, एक सौ अड़सठ के तहत कहा गया गठन। अब गठन तो होगा तो विधानसभा कहाँ कहाँ है? अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब अट्ठाईस राज्य है तो, तो अट्ठाईस राज्य में तो विधानसभा होगा ही, लेकिन आठ केंद्र शासित प्रदेश में एक, दो और तीन जगह विधानसभा है। ये कहाँ कहाँ? एक है दिल्ली और दूसरा है पांडुचेरी, पांडिचेरी, और तीसरा है जम्मू एंड कश्मीर। ये तीन जगह विधानसभा केंद्र शासित प्रदेश में है। यानी टोटल मिलाकर के कितने हो गए? टोटल मिलाकर के कितने हो गए? इकतीस, यानी अट्ठाईस प्लस तीन, इकतीस विधानसभा हो गए। तो 31 विधानसभा में सरकारें बनती हैं और अपने नियमबद्ध रूप से कार्य करती हैं। अब ये नियम किस पे बनाएंगी? बनाएंगे राज्य सूची पे और समवर्ती सूची पे। अब ध्यान रहे कि संसद किस पे बनाती थी? संघ सूची पे, समवर्ती सूची पे, अवशिष्ट शक्तियां, और यदि अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत और 312 के तहत अखिल भारतीय ऑल इंडिया सर्विसेज और दो सौ उनचास के तहत यदि राज्यसभा चाहे तो केंद्र कानून बना सकती है, यानी दो सौ उनचास के तहत राज्य सूची पर भी कार्य, सूची पर भी विधान बनाया जा सकता है, या जब तीन सौ बावन लगा हो या जब तीन सौ छप्पन लगा हो, तीन सौ पैंसठ, ऐसी स्थिति में केंद्र राज्य सूची पर भी कानून बना सकती है। तो क्या राज्य भी केंद्र सूची पे कानून बना सकती है? तो नहीं बना सकती, अवशिष्ट शक्तियां नहीं प्राप्त हैं। ये राज्य पे बनाएंगे, समवर्ती पे बनाएंगी। अब मान लीजिए समवर्ती पे भी केंद्र ने बनाया वही कानून और वही कानून राज्य ने बनाया, अब क्या होगा? तो जब दोनों में विवाद होगा तो केंद्र के बनाए गए कानून मान्य होंगे, राज्य यहाँ पे कमजोर हो जाएगा। अब एक बात और कि कोई साधारण विधेयक है और राज्य में आया और विधान परिषद और विधानसभा दोनों में हो गया विवाद। क्या हो गया? विवाद हो गया। विधान परिषद ने कहा जो जो मर्जी करना है कर लो, हम नहीं पास करेंगे, हम नहीं मानेंगे। वो साधारण विधेयक पे मनबे नहीं किया। अब संसद में क्या होता था? जब साधारण विधेयक आया और हुआ कहाँ पे? लोकसभा और राज्यसभा में विवाद, तो राष्ट्रपति ने कहा नौटंकी ना करो, पास करना है तो पास करो, नहीं तो हम फिर अनुच्छेद 108 का सहारा लें, यानी कि ज्वाइंट सेशन, यानी कि संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है। तो नौटंकी कौन नहीं कर सकता? ये नहीं कर सकते कौन? राज्यसभा। अधिकतम छह माह लेट कर सकते हैं बस। लेकिन यहां पे अगर विवाद हुआ तो क्या संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान राज्य में है? तो भैया नहीं है, यह प्रावधान यहां नहीं दिया गया। इसके दो कारण हो सकते हैं न देने के। संविधान ने नहीं बताया कि कारण क्या है। मेरा मानना है कि कारण यह हो सकता है कि हर राज्य में विधान परिषद नहीं है, और हर राज्य में जब विधान परिषद नहीं है तो विवाद हर राज्य में नहीं होगा। लेकिन यहां राज्यसभा तो रहेगा, यहां राज्यसभा स्थायी है, तो जिस जिस राज्य में विधान परिषद है वहां भी स्थायी है, लेकिन जहां नहीं है तो विवाद नहीं होगा, तो अलग से इसका प्रावधान नहीं दिया गया। अब जब यहां नहीं दिया गया तो यहां की बात खत्म। अब आते हैं हम सीधे राज्य पे कि अगर यहां विवाद होता है तो क्या होगा। तो पहली बार जब विधानसभा साधारण विधेयक भेजेगी तब ये महोदय तीन माह तक रोक सकते हैं। अब कोई प्रतिक्रिया न देने पर विधानसभा सोचे कि भाई ऐसी क्या बात हो गई जो विधान परिषद महोदय हमारी जो है विधेयक को ध्यान नहीं दे रहे हैं, हमको लेट कर रहे हैं। तब ये कहेंगे हाँ जो नहीं करेंगे क्या कर लोगे, तो कहेंगे भैया कर दो, तो कहेंगे नहीं करेंगे। ये फिर भेजेंगे प्रस्ताव। तब अब इनके पास एक माह रोकने की और शक्ति है। उसके बाद में साधारण विधेयक को उसी रूप में पास मान लिया जाएगा जिस रूप में विधानसभा ने पारित किया था। यानी कि साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने महीने रोक सकती है अधिकतम? तो three plus one total four month, यानी चार महीने, चार महीने रोक सकती है। अब इस चार महीने को दो बार में अलग अलग, ये ना एक के बार में चार महीने, हाँ अधिकतम चार महीने, अधिकतम चार महीने रोक सकती है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न आता होगा कि सर आपने तो पढ़ाया था जब केंद्र का धन विधेयक, तो आपने कहा था कि वो तो राज्यसभा चौदह दिन मात्र रोक सकती है और ये तो चार महीने रोक सकते हैं। तो बेटा ये धन विधेयक है, साधारण विधेयक नहीं। साधारण विधेयक संसद भी है, राज्यसभा भी छह महीने रोक सकती है, उसके बाद ज्वाइंट सेशन होगा। लेकिन ये चार महीना यहाँ पर रोक सकते हैं, इसके लिए ज्वाइंट सेशन भी नहीं है, संयुक्त अधिवेशन नहीं है। लेकिन जब बात मान लीजिए अब आपके दिमाग में आएगा कि सर अगर संसद में धन विधेयक चौदह दिन रोक सकता है तो फिर विधान परिषद कितने दिन रोक सकता है धन विधेयक को? तो धन विधेयक की जब बात आएगी तो ये भी चौदह दिन ही रोक सकते हैं। उसके बाद वही प्रक्रिया जो राज्यसभा के लिए लागू होती है वही विधान परिषद के लिए लागू हो जाएगा। यानी उसी रूप में विधानमंडल में यानी विधानसभा में पास मान लिया जाएगा जिसमें विधानसभा ने पारित किया था। तो आप ये समझिएगा कि जब बात साधारण विधेयक की आए तो राज्य की तुलना कीजिएगा राज्यसभा से, तो ये चार महीना और छः महीना का ध्यान रखिएगा। वो छः महीना एक साथ कर सकती है, ये तीन प्लस एक करके कर सकते हैं। तो ये बेसिक अंतर भी ध्यान रखने की ज़रूरत है। बाकी आप लोग इतने समझदार हैं, हमारे एक ही बार समझाने समझ जाते हैं, लेकिन लाइक वाइक कर दीजिए, लाइक नहीं किए हैं अभी आप, लाइक कीजिए। अब यहाँ पे बात आती है कि विधानसभा के कार्यकाल और अब कोई भी व्यक्ति अगर सदस्य बना है विधानसभा का या विधान परिषद का, तो कार्यकाल क्या होगा भाई, कितने दिन रहेंगे पद पे? तो ध्यान रहे, लोकसभा में पाँच वर्ष, राज्यसभा में छह वर्ष, तो विधानसभा में पाँच वर्ष, विधान परिषद में छह वर्ष। अब राज्यसभा तो स्थायी है, स्थायी सदन, तो बेटा विधान परिषद भी स्थायी सदन है। अब यहाँ पे एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पे पदमुक्त होते हैं। तो क्या यहाँ भी ऐसा ही है? यस, यहाँ भी एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पर पदमुक्त होते हैं। तो ध्यान रहे, पहली बार यहाँ से भी लॉटरी पद्धति के माध्यम से कार्य किया गया था, तो पहली बार यहाँ भी लॉटरी पद्धति के माध्यम से कार्य किया गया था। अब आप ये मत पूछिएगा कि सर लॉटरी पद्धति क्या है, इसके लिए आपको जा करके संसद वाले हमारे वीडियो देखने होंगे जो कि प्लेलिस्ट में है, वहाँ जाके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ तो चलिए कार्यकाल तो पाँच वर्ष का है, ठीक है।
ये पाँच वर्ष के पहले भी भंग किया जा सकता है। अब इनका काम समाप्त, ये भंग नहीं होगा, स्थायी सदन है। ये भंग किया जा सकता है कैसे? बहुमत ना होने पर। अगर बहुमत नहीं है तो अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर, धन विधेयक ना पास होने पर। और ध्यान रहे, जिस तरह से अनुच्छेद 112 में संघ में वित्तीय विवरण की बात कही गई है, यानी बजट, ध्यान रहे भारत के संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं हुआ है, उल्लेख किसका हुआ है? वित्तीय विवरण का। उसी तरह से अनुच्छेद 202 के तहत राज्यों के लिए वित्तीय विवरण की बात है, यानी कि वित्तीय विवरण के लिए जिस तरह से यहाँ के लिए विनियोग विधेयक पास होना जरूरी है एक सौ अनुच्छेद 114 के तहत, उसी तरह से अनुच्छेद 204 के तहत यहाँ भी विनियोग विधेयक पास होना जरूरी है। यदि विनियोग विधेयक पास नहीं होता, विधेयक पास नहीं होता तो फिर विधानसभा भंग हो जाएगी। अब एक बात और आता है ध्यान में कि क्या कोई एक मंत्री के त्यागपत्र देने से, यानी विधानसभा, यदि कोई मंत्री त्यागपत्र देता है तो क्या विधानसभा भंग होगी? तो अगर कोई मंत्री त्यागपत्र देता है या किसी कारणवश पद रिक्त होता है तो उसे पद रिक्त बोला जाएगा। यानी कि फिर यहाँ पे मुख्यमंत्री सलाह दे करके राज्यपाल के द्वारा किसी को मंत्री बना देगा, मंत्री बना देगा। लेकिन यदि मुख्यमंत्री त्यागपत्र दे दे, मुख्यमंत्री त्यागपत्र दे दे तो विधानसभा भंग हो जाएगी, यानी कि मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगी। फिर दोबारा से गठन होगा, सरकार का गठन दोबारा से, सरकार गिर जाएगी। तो ये ध्यान रखिएगा, जिस तरह से संसद में आप पढ़ते आए हैं सेंटर में, स्टेट में, उसी तरह से कार्य होगा। अब आते हैं हम उच्च न्यायालय पे।
उच्च न्यायालय पे क्या है? तो उच्च न्यायालय का कोई स्वायत्त निकाय नहीं है ये। ये सुप्रीम कोर्ट के अंडर में है, क्योंकि न्यायपालिका भारत में एकल न्यायपालिका है। एकल न्यायपालिका, यानी कुल 25 उच्च न्यायालय भारत में हैं। अनुच्छेद 214 में कहा गया है कि राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होगा, ले होगा, और एक उच्च न्यायालय एक से अधिक राज्यों के लिए हो सकता है। जिस तरह से अनुच्छेद एक सौ उनतीस में कहा गया है, जिस तरह से अनुच्छेद एक सौ उनतीस में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट अभिलेखीय न्यायालय है, उसी तरह से 215 में कहा गया है कि हाई कोर्ट अभिलेखीय न्यायालय है। यानी कि जो हाई कोर्ट निर्णय देगा उसे लिपिबद्ध किया जाएगा, यानी लेखबद्ध किया जाएगा, उसे रिकॉर्ड के रूप में रखा जाएगा। यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं ये इनके निर्णय को ध्यान में रख करके निर्णय देंगे। तो क्या स्थानीय न्यायालय भी अभिलेखीय है? तो यह अभिलेखीय न्यायालय नहीं है। 216 में हाई कोर्ट के गठन की बात कही गई है और 217 में हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति की बात कही गई है। तो हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से सलाह लेकर के राष्ट्रपति हाई कोर्ट के जज की नियुक्ति करती है और ट्रांसफर करती है, यानी हस्तांतरण करती है।
स्थानांतरण करती है। तो ये अधिकार राष्ट्रपति के पास है। अब एक अनुच्छेद ऐसा है जिससे तुलना की जा सकती है अनुच्छेद 32 की, वो है अनुच्छेद 226। यह है सुप्रीम कोर्ट को अधिकार कि जनता के मौलिक अधिकारों को यानी फंडामेंटल राइट को ध्यान में रख करके उनका संरक्षण करे। अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट को अधिकार है कि वह जनता के अधिकारों का संरक्षण करे। अब यहां ध्यान देने की जरूरत है कि यहां पे केवल फंडामेंटल राइट के लिए है, फंडामेंटल राइट की बात कही गई है, लेकिन यहां पे इन्हें ज्यादा, सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा अधिकार हाई कोर्ट को है, क्योंकि ये केवल फंडामेंटल राइट तक सीमित हैं। ये फंडामेंटल राइट प्लस अदर के लिए रिट जारी कर सकते हैं और ये केवल इन्हीं के लिए रिट जारी कर सकते हैं। रिट में क्या-क्या है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिदे, प्रतिषेध, उत्प्रेषण, अधिकार प्रेक्षा। ये जो है ये supreme court article 32 and high court article 226 के तहत कर सकता है। इसके हट करके भी हाई कोर्ट और कई मामलों में रिट जारी कर सकता है। तो यहाँ के मामले में हाई कोर्ट को ज़्यादा अधिकार प्राप्त है अपेक्षाकृत सुप्रीम कोर्ट के, इसलिए अनुच्छेद 226 और 232 फंडामेंटल राइट के अधिकारों को जाने जाते हैं, प्लस 226 अन्य अधिकारों के लेकर के भी जाने जाते हैं। तो यहाँ ध्यान रखने की जरूरत है। अब आते हैं अधिकरण। तो ये central government and state government दोनों के लिए एक ही है। अनुच्छेद 223 क्लास 1, अनुच्छेद 223 क्लास बी। अब ये कैसे? एक में तो कहा गया है प्रशासनिक अधिकरण, और एक में कहा गया है अन्य मामलों के, अन्य मामलों के लिए अधिकरण। तो ध्यान रहे, ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है और ये आईएएस यानी यूपीएससी, UPPSSC या अदर स्टेट एग्जाम या अदर एग्जाम, कहीं पे भी ये डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि प्रशासनिक अधिकरण का संबंध किस अनुच्छेद से है, और ये दोनों ऑप्शन में रहेंगे। जब अन्य मामलों के लिए अधिकरण की बात आए तो अनुच्छेद 323 क्लास बी, जब प्रशासनिक अधिकरण की बात आए तो अनुच्छेद 323 क्लास 1, ये ध्यान रखिएगा। अब हम आते हैं महाधिवक्ता। महाधिवक्ता और महान्यायवादी सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए होते हैं महान्यायवादी, अनुच्छेद 76। स्टेट गवर्नमेंट के लिए होते हैं महाधिवक्ता, अनुच्छेद 165। कुछ दग रहा है, दगने दो भाई। 165। ये होते क्या हैं? ये केंद्र का प्रथम विधिक अधिकारी होता है। और ये राज्य का विधिक अधिकारी होता है, राज्य का विधिक अधिकारी होता है। इनका काम क्या होता है? इन दोनों को काम होता है सरकार के तरफ से न्यायालय में बात रखना, यानी कि न्यायालय में सरकार का प्रतिनिधित्व करना।
इनका काम होता है, यानी कि ये सरकार के खिलाफ नहीं जा सकते, नहीं जा सकते। ध्यान रखिएगा, सरकार के तरफ से न्यायालय में बात रखना, सरकार का प्रतिनिधित्व करना, ये सरकार के खिलाफ नहीं जा सकते। राज्य के प्रथम विधिक अधिकारी होते हैं महाधिवक्ता अनुच्छेद एक सौ पैंसठ। केंद्र का प्रथम विधिक अधिकारी होता है महान्यायवादी अनुच्छेद छिहत्तर। ये आगे और क्या कर सकते हैं, ये ध्यान रखिए। देखिए, किसी भी सदन में सदन में बैठक में भाग ले सकते हैं, किसी भी सदन में बैठक भाग ले सकते हैं दोनों, या राज्यों में या केंद्र में। क्या वोट दे सकते हैं? तो मतदान, सदन में मतदान करने की शक्ति नहीं है, यानी सदन में मतदान नहीं कर सकते, बैठक में भाग ले सकते हैं, बहस कर सकते हैं, सारी बातें हैं, पर मतदान नहीं कर सकते। महान्यायवादी और महाधिवक्ता में एक अंतर और है। महान्यायवादी राज्य के किसी भी हाई कोर्ट में जा सकता है, लेकिन महाधिवक्ता केवल अपने संबंधित राज्य के हाई कोर्ट में या अन्य जिला में जा सकता है, वो किसी अदर स्टेट में नहीं जा सकता। अब दूसरी बात एक ये आती है कि क्या महाधिवक्ता के पद पे होते हुए ये अपने प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं? तो जिस समय कार्य वो कर रहे हों संसद का, स्टेट का, उस समय छोड़ करके बाकी समय अभ्यास कर सकते हैं। तो राज्यपाल हो गए, कौन-कौन हो गए स्टेट से राज्य सरकार में?
राज्यपाल हो गए, मुख्यमंत्री हो गए, राज्य मंत्री परिषद हो गए, विधानमंडल हो गया, उच्च न्यायालय हो गया, अधिकरण हो गया, महाधिवक्ता हो गया। यानी कि राज्य समाप्त हुए। और कुछ अनुच्छेद जो इतना मैंने लिख दिया है, ये सारे अनुच्छेद बहुत महत्वपूर्ण हैं, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। साथियों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूं और आप लोगों से निवेदन करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे आने वाले नोटिफिकेशन आप लोगों को प्राप्त होती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।